Hello friends, मैं हूं पंकज और आप सभी का इस चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं Adhar Card के अनलॉक के बारे में। दोस्तों, अगर आपका भी Adhar Card किसी कारणवश लॉक हो गया है तो आप कैसे अनलॉक कर पाएंगे, इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटा सा गुजारिश है, और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाव पर क्लिक कर दें ताकि इसी तरह के वीडियो आप लोग तो बराबर पहुँचते रहे। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि अभी Adhar Card में जो है कि लॉक और अनलॉक का ऑप्शन दे दिया गया है। अगर किसी कारण आपका बायोमेट्रिक लॉक हो जाता है या Adhar Card लॉक हो जाता है, कहीं भी आप केवाईसी या कुछ कराने जाते हैं, वहाँ आपका जो है कि Adhar Card लॉक बताता है, काम नहीं होता है, तो उसे आप कैसे अनलॉक करेंगे इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। ऐसे भी आपको थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि हम आज क्या बताने वाला। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए आपको करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप जो UIDAI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको चले जाना है। यहाँ पर सर्च करना है UIDAI government dot in. Search करने के बाद दोस्तों आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है उसका यहाँ पर खोल कर आ जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर अपना भाषा सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको करना क्या है, आपको आधार सर्विस पे चले जाना है। यहाँ पर दिख रहा होगा आधार सर्विस, दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे नीचे का और आपको स्क्रॉल करना है। नीचे के स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है लॉक या अनलॉक बायोमेट्रिक। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। ठीक है, आप यहाँ पर मिस्टेक से क्लिक नहीं करेंगे। ठीक है, आपको और नीचे को आना है। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है Aadhar lock unlock. ठीक है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए नीचे में दिया गया है Aadhaar lock and unlock service. आपको दोस्तों यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपका Adhar Card लॉक हो गया है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है। अगर दोस्तों अगर आपको Adhar Card लॉक करना है तो आप यहाँ से लॉक भी कर सकते हैं। यहाँ पर आधार नंबर भरेंगे और फुल नेम भरेंगे और अपना पिन कोड भरेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करके आप अपना आधार को लॉक भी कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों आपको अनलॉक करना है तो यहाँ पर देखिए अनलॉक का भी ऑप्शन दिया गया, अनलॉक UID, तो आपको यहाँ पर टिक लगा देना। जैसे आप यहाँ पर टिक लगाएंगे आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा VID number. वो VID number जो है कि आपका Adhar Card में पहले से भी होगा दोस्तों, वो वाला VID आपका काम नहीं करेगा। यहाँ पर नया वाला VID मांगता है, तो आप कैसे निकालेंगे तो वो भी इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पर देखिए दिया गया है, ऊपर में बता दिया गया है यहाँ पर आपको कैसे वी आई डी नंबर निकालना है। अगर आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो, अगर आधार में आपका मोबाइल नंबर जुड़ा होगा तो आप, आप इसे अनलॉक कर पाएंगे आसानी से। ठीक है, यहाँ पर देखिए कहा गया है वी आई डी नंबर के लिए आपको एसएमएस करना है उन्नीस सौ सैंतालीस पे। ठीक है, और उस मैसेज में लिखना है आर वी आई डी और लास्ट का जो है लास्ट या लास्ट का जो है कि फोर डिजिट आधार नंबर डालना है। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस पे आपको सेंड कर देना है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं कैसे चेक करेंगे, सॉरी कैसे मैसेज भेजेंगे। ठीक है, यहाँ से हम मैसेज बॉक्स में आएंगे। मैसेज बॉक्स में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है कि पहले ऊपर में उन्नीस सौ सैंतालीस भर देना है, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस पे ही जो है कि आपको मैसेज भेजना है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए मैसेज में आपको लिखना है कैपिटल में आर वी आई डी, इस तरह से लिख लेना है दोस्तों। इसके लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्पेस देना है, यानी खाली जगह। स्पेस के बाद यहाँ आपको आपका जो Adhar Card का लास्ट फोर डिजिट डालना है। आपको Adhar Card का जो नंबर है उसमें लास्ट जो फोर डिजिट होगा यानी चार डिजिट नंबर, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। ठीक, आपका जो भी होगा दोस्तों आप यहाँ पर फिल कर लेंगे, यानी Adhar Card का लास्ट फोर डिजिट नंबर आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद जो है कि इस, इस पर मैसेज भेज देना है, उसी नंबर से भेजना है जो आपको Adhar Card में नंबर दिया गया है, वही नंबर से आपको सेंड करना है। यहाँ से हम सेंड करेंगे। सेंड करने के बाद दोस्तों कुछ ही सेकंड के बाद आपके मोबाइल में एक मैसेज आ जाएगा जिसमें कि आपका वी आई डी नंबर वो न्यू वाला आया होगा। यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे, मैसेज आ गया होगा। यहाँ पर देखिए मैसेज भी आ चुका है और यहाँ पर देखिए दोस्तों दिया गया है डियर रेसिडेंट, आपका जो है कि वी आई डी नंबर यहाँ पर दे दिया गया। देखिए वर्चुअल आईडी, यानी वी आई डी का मतलब होता है वर्चुअल आईडी, आपको जो है कि यहाँ पर मैसेज द्वारा उधर से भेज दिया गया है। तो आप इस तरह से अपना वी आई डी नंबर निकाल लेंगे। ये वी आई डी नंबर दोस्तों आपको यहाँ पर फिल कर देना है। वो वाला वी आई डी नंबर जो आपको मैसेज द्वारा आएगा वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ठीक है, जैसे आप यहाँ पर दोस्तों फिल करेंगे, फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करना है। ठीक है, इस तरह से आप कैप्चा फिल कर लेंगे।
कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो है कि एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर ओटीपी फिल करके सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद दोस्तों इस तरह से आपका अनलॉक हो जाएगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको जो है कि अनलॉक Adhar Card हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना भी अगर आपका Adhar Card लॉक हो गया।